नागपूर के पवनगाव इलाके में एक व्यक्ति ने अपनी पत्नी पर चरीत संदे के चलते जानलेवा हमला कर दिया आरोपी रमेश जग जीवन प्रसाद ने अपनी पत्नी आरती रमेश तीवारी का सिर पत्थर से कुचल दिया और फरार हो गया यह घटना मंगलबार को घटित हुई आरती को लहुलवा नवस्ता में में अस्पताल ले जाया गया जहां उसकी हालत नाजुक बताई जा रही है पुलीस ने हज्ट्गा के प्रयास का मामला दर्ज कर रमेश की तला सुरू कर दी है बताये जारा कि आरती और रमेश के बीच अक्सर विवाद होते थे और हाली में दोनों के बीच सुलाक के बाद आरती वापस आई थी यह गटना है जिनांत तेविस साथ चोवित चे शकड़ी दहाते बाराचा दर्मेंचे आहे यह मदे आरोपी रमेश प्रसाथ जग जीवन प्रसाथ तिवारी उमर चालीज वर्ष आँ भवानी भगवान वाट लेआउट भवानी नगर पारड़ी है थे रहातो जखमी आहे तेची पत्मी सव आर्थी रमेश प्रसाथ तिवारी वर्ष तिवारी तेनना दो मुला आहे एक मुलगा आने मुलगी यह दोगान मदे वहिवाहिक डिस्पूट होते तीचा नवर्याला बायकोवर श्यक होता आणि त्या मुले पारड़ी पुलिस्चन ला बर अधने गारने गाले ला होता पर अंतु त्या दिवशी है वेक्तिने उष्वता जया पत्ने ला संभूना चे बायाना करू त्या डिपनी ग्रून गेला आनी तदला ने अधने पत्तिचा दोगावर मार्ने तो जबर दुखापट की लिया है त्या मुले सकाडी आमला जर् आरोपी पेड़ेजे उपलग मोबाईल आहे त्यारे जे गंदगुरून ठेवले ले आहे इतर तंत्रिक मदरी चे रसायाने टेवी स्टाफ आनी लोकल इंटलीजन चे मार्ध मातुन आप इंटेशों प्रेटन गरिता है तो जे आरोपी है जिच्छा या पुजा प्रकारे मारास्टर डिवी 24 के लिए बीरो रिपोर्ट नागपूर